नमस्कार दोस्तो आज के इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने यूटीब वीडियो में कार्ड्स यानि की आई बटन लगा सकते हो कुछ इस टाइप का तो दोस्तो अगर आपको जानना है कि आई बटन कैसे लगाते हैं यूटीब वीडियो में तो दोस तो दोस्तो इसके लिए आपको अपना Chrome Browser open कर लेना है then Chrome Browser open करने के बाद आपको Chrome में YouTube open करना है YouTube open करने के बाद दोस्तो आपको अपना Chrome Browser desktop site पे लाना है desktop site पे लाने के लिए आपको यहाँ पे 3.0 पे क्लिक करना पड़ता है तो उस पे आपको एक बार क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन कर नीचे आपको एक option मिल जाता है desktop site का तो उस पे आपको एक बार क्लिक करके desktop site on कर लेना है हमारा on है इसलिए हमने on नहीं किया desktop site on करने के बाद आपका chrome browser कुछ इस type का हो जाएगा तो यहाँ पे आपको कोने पे अपने channel का logo दिखेगा तो आपको अपने channel के logo पे एक बार क्लिक करना है चैनल के logo पे क्लिक करने के बाद आपके पास इस type के कुछ options आ जाएगे तो यहाँ पे third number पे आपको एक option मिलेगा YouTube studio का तो आपको YouTube studio के option पे क्लिक कर देना है YouTube Studio को option पे click करने के बाद आपके पास एक page खुल जाएगा कुछ इस type का then यहाँ पे आपको videos के option पे आ जाना है यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे click करके आपको videos के option पे click कर देना है then यहाँ पे आपके channel के सारे videos आपके पास सो होंगे तो यहाँ पे आपको एक वीडियो सिलट करना है जिस वीडियो पे आप काड लगाना चाहते हो और example मैं इस वीडियो पे काड लगाना चाहता हूँ तो हमें इस पे एक बारे टेप करना है दिनिया पे हमारे पास कुछ options आ जाएंगे तो first number पे pencil के निसान पे हमें एक बार टेप कर देना है pencil के निसान पे टेप करने के बाद हमारे पास कुछ इस type का आ जाएगा video details का तो यहाँ पे हमें scroll down करना है scroll down करने के बाद behind screen के नीचे यहाँ पे हमें एक option मिल जाता है cards का तो हमें card के option पे click कर देना है card के option पे click करने के बाद हमारे पास एक page खुल जाएगा इस type का तो हमें अब video में एक part select करना है जिस part पे हम card लगाना चाहते हैं तो आपको part select करने के लिए scroll down करना पड़ता है then यहाँ पे आपको यहाँ पे select करने को कहा जाएगा तो फटाफट से हम कर लेते हैं select select करने के बाद चलिए वीडियो को continue करते हैं आप यहाँ पे देख सकते हो हमने 32 सेकंड पे select कर दिया यानि कि अगर कोई हमारे वीडियो को देखता है अगर 32 सेकंड पे आता है तो उसके पास card show होगा तो 32 सेकंड पे select करने के बाद हमें add card पे click करना पड़ता है तो आपको फर्स्ट वाले option के बगल में एक option मिल जाता है create का तो आपको create को आप्शन पे एक बार tape कर देना है create के option पे जैसे आप पे tape करोगे आपके पास आपके चैनल के वीडियो नजर आएंगे आप यहाँ पे search करके भी वीडियो select कर सकते हो या फिर यहाँ पे आपके पास जो वीडियो हैं उसमें से भी select कर सकते हो तो हम कर लेते हैं select, select करने के बाद हमें नीचे आना है नीचे में हमें एक option मिल जाता है create कार्ड का तो जैसे हम create कार्ड पे क्लिक करेंगे हमारा वीडियो में कार्ड लग जाएगा तो दोस्तो आई होप मैं आपको अच्छे से जानकर रिदिय पाया अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को like कर देना और चैनल पे अगर ने हो तो चैनल को subscribe कर बेल आइकन को press कर देना ताकि आपको ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे तब तक के लिए take care and bye